हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? I hope सभी अच्छे होंगे और अपनी प्रिपरेशन में भी लगे हुए होंगे, क्योंकि जो भी कैंडिडेट्स के सामने अपकमिंग एग्जाम AIBE 19 का है वो अपनी प्रिपरेशन प्लीज़ अच्छे से करें ताकि AIBE 19 में सफल हो सके फर्स्ट अटैम्प्ट में ही। और साथ ही साथ जो AIBE 18 में असफल हो गए थे उनके लिए भी एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है AIBE 19 में सफल होने की। तो प्लीज़ अपनी प्रिपरेशन को मजबूत बनाए रखिएगा और प्रिपरेशन आपकी तभी मजबूत होगी जब आप हमारे डेली वीडियोस देखेंगे, क्योंकि हम आप सभी के लिए लेकर आए हैं भारतीय संविधान के MCQs। इससे पहले हमने जनहित याचिका से संबंधित महत्वपूर्ण वादों की सीरीज़ भी लेकर आए थे, क्योंकि Indian Constitution जो है अकेला टेन मार्क्स का आता है और उसमें आपके जैसे कि PIL public interest litigation four marks का आता है अलग से मतलब, और इंटरप्रिटेशन लॉ भी आपका फोर मार्क्स का आता है। कहने का मतलब है ये एटीन मार्क्स के होगा, जिसमें अगर आप कॉन्स्टिट्यूशन ही अच्छे से प्रिपेयर कर लेते हैं तो ये सारी चीज़ें आपको कवर अप हो जाएंगी। ठीक है, आइए शुरुआत करते हैं आज के क्वेश्चन की। शक्ति के जो पृथक्करण का सिद्धांत है उसको देने का श्रेय किसको है, यानी कि शक्ति के पृथक्करण का जो सिद्धांत है किसके द्वारा दिया गया था? यहाँ पर चार ऑप्शन है, A Dicey, B Montesquieu, C Locke और डी है आपका प्लेटो। तो बहुत ही सिंपल और अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है कि शक्ति के पृथक्करण का जो सिद्धांत है वो मॉन्टेस्क्यू के द्वारा दिया गया था। ठीक है, और विधि का शासन जो हम लोग पढ़ते हैं आर्टिकल 14 के अंतर्गत, वो डाइसी का सिद्धांत है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा संविधान के अनुच्छेद 13(2 में वर्णित विधि पद में शामिल नहीं है? ध्यान रखिएगा 13(2 में यानी कि धारा आर्टिकल 13 के क्लॉज 2 में जो हम विधि शब्द पढ़ते हैं, ठीक है, उसमें विधि के अंतर्गत जो भी आते हैं उनके नियम, उपनियम, अध्यादेश, रूढ़ियाँ, उनके अंतर्गत यहाँ पर शामिल नहीं है क्या? संसद का एक अधिनियम, रूढ़ी, विनियम, तो ये अभी हमने आपको यूज़ किए हैं अभी ये सारे वर्ड। तो क्या नहीं आएगा? संविधान का संशोधन, जिसको लेकर काफ़ी केस लॉज जो है आते रहे हैं। सबसे पहले आपका आया शंकरी प्रसाद, फिर सज्जन सिंह, फिर गोलकनाथ, फिर चौबीसवां संविधान संशोधन हुआ, उसके इफेक्ट को दूर करने के लिए आपका फिर केशवानंद भारती का केस आया। तो ये सारी सीरीज जो है इसी चीज़ को ध्यान में रखकर की गई थी कि क्या 368 के अंतर्गत जो अमेंडमेंट किया जाता है, ठीक है, उसमें पार्लियामेंट को किस प्रकार की पावर दी जानी चाहिए, क्या उसकी पावर अनलिमिटेड हो सकती है, लिमिटेड होनी चाहिए कि जो मोल आपका बेसिक स्ट्रक्चर है कॉन्स्टिट्यूशन का उसमें परिवर्तन ना हो। और साथ ही साथ क्या संविधान का संशोधन आर्टिकल थर्टीन में क्लॉज टू के अंतर्गत विधि शब्द के अंतर्गत आया नहीं है, इसी चीज़ को लेते हुए हमारा सेक्शन आर्टिकल थर्टीन में भी क्लॉज फोर जो है ऐड किया गया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, आ, निम्नलिखित सिद्धांतों में से कौन सा संविधान के अनुच्छेद तेरह से संबंधित नहीं है? ये पूछ रहे हैं कि ये जो नीचे अभी हम सिद्धांत पढ़ेंगे, आपको चार बताएंगे ऑप्शन में, उनमें से थर्टीन से रिलेटेड वो सिद्धांत नहीं है। तो देखिए, पृथक्करणीयता का सिद्धांत, तत्व और सार का सिद्धांत, अभित्याग का सिद्धांत, आच्छादन का सिद्धांत। तो देखिए पृथक्करणीयता का, अभित्याग का, आच्छादन का, ये सारे सिद्धांत जो हैं ये थर्टीन से रिलेटेड है, बट यहाँ पर तत्व और सार का सिद्धांत जो है वो थर्टीन से रिलेटेड नहीं है, बल्कि टू फोर्टी फाइव के अंतर्गत आता है, जहाँ पर विधि बनाने की पावर के अंतर्गत आता है कि एक्स्ट्रा टेरिटोरियल की अगर कोई भी स्टेट या केंद्र सरकार कोई ऐसा कानून बनाए जो उसके जुडिक्शन को के परे हो, तो ऐसे सिचुएशन में क्या होना चाहिए, तो तब तत्व और सार का सिद्धांत लागू होता है। तत्व और सार का इसका मतलब आर्टिकल थर्टीन में ये शामिल नहीं है, टू फोर्टी फाइव के अंतर्गत ये शामिल होगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट है कि आच्छादन का जो सिद्धांत है वो उसमें लीडिंग केस पूछ रहे हैं कि कौन सुप्रीम कोर्ट ने कौन से वाद में इसको प्रतिपादित किया है, ठीक है, यानी कि डॉक्ट्रिन ऑफ एक्लिप्स का जो सिद्धांत है, थ्योरी है, उसको किस केस में सुप्रीम कोर्ट ने जो है प्रतिपादित किया है। तो रोमेश थापर बनाम मद्रास राज्य, भीकाजी कामा बनाम मध्य प्रदेश राज्य, आर एम डी सी बनाम भारत संघ, मेनका गांधी बनाम भारत संघ। तो आच्छादन का सिद्धांत से जो मोस्ट इंपॉर्टेंट केस है जिसमें इसको प्रतिपादित किया गया था वो भीकाजी कामा बनाम मध्य प्रदेश का बात मोस्ट इंपॉर्टेंट है। बहुत ही चीज़ें इंपॉर्टेंट है। पहले भी मैं आपको कह चुकी हूँ कि AIBE 19 के अंतर्गत ज़्यादातर जो केस लॉस का फंडा होता है, तो आप लोग ध्यान से ये चीज़ें करते रहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा कथन निम्नलिखित में से सही है? सही कथन पूछने, ध्यान रखिएगा यहाँ पर। अनुच्छेद 368 के अधीन किया गया संशोधन अनुच्छेद तेरह में प्रयुक्त विधि के अंतर्गत आता है। अनुच्छेद तेरह के अंतर्गत प्रयुक्त विधि में अनुच्छेद 368 के अधीन किया गया संशोधन नहीं है। डी है अनुच्छेद थर्टीन में प्रयुक्त विधि के अंतर्गत अनुच्छेद 246 के अधीन राज्य के विधानमंडल। तो इससे आगे पढ़ने से अच्छा हम आपको यहाँ पर राइट ऑप्शन बता दें कि यहाँ पर सही क्या है। अभी आप ऊपर भी चीज को पढ़ चुके हैं कि अनुच्छेद थर्टीन में जो प्रयुक्त विधि शब्द है उसमें 368 के अंतर्गत क्या क्या संशोधन शामिल नहीं है, तो इसका राइट आंसर होगा बी। नेक्स्ट है क्वेश्चन हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत संविधान के अनुच्छेद थर्टीन से संबंधित नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत संविधान के अनुच्छेद थर्टीन से संबंधित नहीं है? तो ये अभी हम पढ़ चुके हैं, बट ये न्यू क्वेश्चन है दूसरा, आप लोगों की तैयारी को और मजबूत करने के लिए, ताकि आपको सारे सिद्धांतों के संबंध में पता चल जाए। तो देखिए आच्छादन का सिद्धांत हमने अभी आपको बताया था आर्टिकल थर्टीन से ही संबंधित है। छद्म विधान का सिद्धांत, ठीक है, कलरेबल थ्योरी जो है। नेक्स्ट है अभित्यजन का सिद्धांत और पृथकरणीयता का सिद्धांत। तो यहाँ पर ध्यान रखिएगा, यहाँ पर ये तीनों ही अभी आपको पता चल चुके हैं कि तीनों ही थर्टीन से रिलेटेड है, बट यहाँ पर जो छद्म विधान का सिद्धांत है ये भी इसके अंतर्गत नहीं आता है। राइट ऑप्शन होगा इसका बी। तो आप देख पा रहे होंगे सारे क्वेश्चन बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं AIBE 19 के पर्पज से, क्योंकि केस लॉस, थ्योरीज, ये सारे क्वेश्चन जो हैं इस प्रकार के क्वेश्चन ही ए आई बी के अंतर्गत पूछे जाते हैं। अब ये पूछें कि आच्छादन के सिद्धांत से संबंधित महत्वपूर्ण वाद कौन सा है। पहला है भीकाजी कामा बनाम मध्य प्रदेश राज्य का, दूसरा है केशव माधव बनाम मेनन राज्य, मेनन बॉम्बे राज्य का, तीसरा है बिहार राज्य बनाम। अब आगे आप लोग ये पढ़ लीजिए, बट आप जानते हैं क्वेश्चन थोड़ा रिपीटेड हो गया है, ठीक है, कि अभी हम ऊपर पढ़ गए हैं भीकाजी कामा बनाम मध्य प्रदेश राज्य का वाद आच्छादन के सिद्धांत से संबंधित होता है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, न्यायिक पुनर्वलोकन के किस अनुच्छेद में विहित किया गया है? तो आर्टिकल थर्टीन के अंतर्गत जो है जुडिशियल रिव्यू को इंक्लूड किया गया है। देखिए इलेवन के अंतर्गत जो है, इलेवन के अंतर्गत आता है पार्लियामेंट की नागरिकता से संबंधित विधि बनाने की पावर। ट्वेल्व में जो स्टेट सबको बताया गया है और फिफ्टीन में जो है धर्म, मूलवंश, जाति, लिंग, जन्मस्थान के आधार पर जो है प्रोहिबिशन को आ, क्या किया गया है, प्रोहिबिट किया गया डिस्क्रिमिनेशन को, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। तो थर्टीन में दी हुई है किसकी, न्यायिक पुनर्वलोकन की पावर, ठीक है, क्योंकि हम लोग पढ़ते हैं कि संविधान से पहले की विधियां, संविधान के बाद की विधियां, तो वो चीज़ें क्या हैं, वो पुनर्विलोकन की पावर ही तो है। अब आर्टिकल थर्टी ने तो दे दी, अब बट हमारा सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट इसको यूज़ करते हैं केवल, तो उनको कहाँ पावर मिल रही है भाई, उनको पावर मिल रही है सुप्रीम कोर्ट अगर करेगा तो थर्टी टू के अकॉर्डिंग करेगा, और अगर हमारा जो है हाई कोर्ट के द्वारा किया जाएगा तो फिर टू टू सिक्स के अकॉर्डिंग किया जाएगा। तो ये तीन आर्टिकल मोस्ट इंपॉर्टेंट आते हैं न्यायिक पुनर्वलोकन से, ठीक है। नेक्स्ट है न्यायिक पुनर्वलोकन का अधिकार किसको है, तो देखिए सिंपल सा क्वेश्चन है, सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट को हमें अभी भी ऊपर आपको ये चीज़ें क्लियर कर चुके हैं। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है, ध्यान रखिएगा नहीं पूछ रहे हैं, नहीं। अनुच्छेद तीन क्या है, नए राज्यों का निर्माण करता है। अनुच्छेद थर्टीन जो है न्यायिक पुनर्वलोकन की बात करता है। अनुच्छेद ट्वेंटी का क्लॉज टू दोहरे संरक्षण से, दोहरे दंड से संरक्षण देता है। अनुच्छेद ट्वेंटी वन जो है गिरफ्तारी से संरक्षण देता है। तो बिल्कुल सिंपल बात है, बहुत ही ईजी क्वेश्चन है। ट्वेंटी वन सभी जानते हैं, प्राणोद्धारिक स्वतंत्रता का अधिकार देता है, गिरफ्तारी से संरक्षण नहीं देता, ये देता है हमारा आर्टिकल ट्वेंटी टू। नेक्स्ट है हमसे यहाँ पर सही उत्तर पूछा गया है, अधित्यजन करना अनुज्ञेय है। सही उत्तर पूछे, ध्यान रखना, अधित्यजन करना अनुज्ञेय है सभी मूल अधिकारों का, किसी भी मूल अधिकार का नहीं। ऐसे मूल अधिकारों का जो पूर्णतः निजी हितों की रक्षा करते हैं, ऐसे मूल अधिकारों का जो नीति जो नीति निदेशक से तत्वों से असंगत हो। तो इतना आप भी समझते हैं कि अभित्यजन करना जो है परमिशन नहीं दी गई है, यानी कि किसी मूल अधिकार का अभित्याग नहीं किया जा सकता है। अभी हम ऊपर अधित्यजन का सिद्धांत भी पढ़े थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्रहण का सिद्धांत प्रयोज्य है। ग्रहण का केवल पूर्व संविधान विधियों पर, संविधान पश्चात विधियों पर किंतु गैर नागरिकों के संबंध में, संविधान पश्चात विधियों पर किंतु केवल नागरिकों के संबंध में। तो देखिए सिंपल है, ग्रहण का जो सिद्धांत होता है बिल्कुल संविधान से पहले वाली विधियों पर ही लागू होता है, ठीक है, क्योंकि ग्रहण का सिद्धांत, ग्रहण मतलब संविधान लागू होने से पहले के जो लॉज थे, अब वो किन किस किस हद तक हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में दिए हुए फंडामेंटल राइट्स को उल्लंघन कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं, उस चीज़ को ध्यान में रखते हुए उनके उतने ही चीज़ को हम ग्रहण करेंगे जितना कि हमारे फंडामेंटल राइट्स का उल्लंघन नहीं करता है, ठीक है। नेक्स्ट है, राज्य किस मामले के निर्णयानुसार भारतीय संविधान में प्रदत्त अधिकारों को संविधान की आधारिक संरचना को प्रभावित किए बिना छीन या न्यून कर सकता है। तो बिल्कुल है भाई, ये बेसिक स्ट्रक्चर को आप ना तो छीन सकते हैं ना ही कम कर सकते हैं, ऐसा आप जो है यूज़ कर सकते हैं राइट्स को। तो ऐसा जो है केशवानंद भारती के केस में सबसे पहले कहा गया था, ठीक है।
नेक्स्ट है, यदि किसी अधिनियम की कोई धारा शून्य हो जाती हो तो अधिनियम शून्य हो जाएगा, अधिनियम अवैध हो जाएगा। सी ऑप्शन कह रहा है उक्त धारा को हटा देने पर अधिनियम वैध हो जाएगा। तो बिल्कुल भाई, पृथक करणीयता का सिद्धांत इसी चीज़ पर तो लागू होता है कि जितनी चीज़ जो है शून्य है तो पूरे अधिनियम को हटाने से अच्छा क्या है, उसकी उतनी ही धाराओं को हटा दो जो उसको मतलब शून्य घोषित करते हो, बाकी जो है लीगल माना जाएगा। नेक्स्ट है, सॉरी नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, विधियों के समान संरक्षण खंड का ग्रहण अनुच्छेद 14 में किया गया। देखो विधियों के समान संरक्षण, तो विधियों के समान संरक्षण जो है वो अमेरिका के संविधान से लिया गया है, ठीक है। और विधि के समक्ष समानता जो है वो ब्रिटेन से लिया, क्योंकि दो पदावलियों को यूज किया गया आर्टिकल 14 के अंतर्गत। तो यहाँ पर जो समान संरक्षण दे रहा है, जो इक्वल प्रोटेक्शन दे रहा है, वो अमेरिका से ली गई पदावली है, ठीक है, वाक्यांश है। और साथ ही साथ जो आ, समानता दे रहा है विधि के समक्ष, ठीक है, वो कहाँ से लिया गया, ब्रिटेन से लिया गया है। नेक्स्ट है, आ, सही उत्तर पूछ रहे हैं, अनुच्छेद 14 युक्तियुक्त वर्गीकरण और वर्ग के आधार पर वर्गीकरण अनुज्ञात करता है, यानी कि युक्तियुक्त वर्गीकरण और वर्ग के आधार पर वर्गीकरण को परमिशन दे रहा है। अनुच्छेद 14 युक्तियुक्त वर्गीकरण और वर्ग विधायन भी अनुज्ञात करता है। अनुच्छेद 14 आर्थिक दृष्टि से पिछड़े वर्गों के पक्ष में युक्तियुक्त वर्गीकरण अनुज्ञात करता है। तो देखिए यहाँ पर राइट ऑप्शन होगा हमारा ए, क्योंकि अनुच्छेद 14 जो है वो वो युक्तियुक्त वर्गीकरण, रीजनेबल क्लासिफिकेशन और वर्ग के आधार पर वर्गीकरण बता रहा है, यानी कि ये वर्ग विधान को प्रोहिबिट कर रहा है। आर्थिक दृष्टि से पिछड़े वर्गों के पक्ष में भी ये चीज़ें बात नहीं बताता, और ना ही ये जो है शैक्षिक और सामाजिक दृष्टि से पिछड़े वर्गों के संबंध में जो है बात करता है। नेक्स्ट है, विधि का शासन, रूल ऑफ लॉ सिद्धांत निहित है अनुच्छेद 12 में, संविधान की उद्देशिका में, अनुच्छेद 34 में और अनुच्छेद 14 में। तो रूल ऑफ लॉ जो है आर्टिकल 14 के अंतर्गत है, जो डायसी का सिद्धांत है, हम अभी आपको ऊपर इस चीज को बता चुके हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन हमारा, अनुच्छेद 14 का क्या अर्थ है? कोई विभेदकारी विधान जो अनुच्छेद 14 का अतिक्रमण करता है शून्य है। कोई विधान जो युक्तियुक्त वर्गीकरण करता है अनुच्छेद 14 की चपेट में नहीं आता। तो इसमें हमसे पूछा गया आर्टिकल 14 का अर्थ, तो यहाँ पर देखिए दोनों परिकथन जो यहाँ पर सत्य होंगे। नेक्स्ट है क्वेश्चन है, संसद एक विधान पारित करती है जिसके द्वारा विवाहित स्त्रियां एयर इंडिया में नियोजित नहीं की जा सकती, यह विधि अतिक्रामक है। अनुच्छेद 15 का जो लिंग के आधार पर विभेद प्रतिषिध करती हैं। अनुच्छेद 14 का जो विधियों के समान संरक्षण और सुनिश्चित करती हैं। तो सिंपल सी बात है, आर्टिकल 14 का उल्लंघन है क्योंकि आप कोई ऐसा अधिनियम बना रहे हो और विधि के समक्ष समानता और संरक्षण आर्टिकल 14 दे रहा है, तो आप ऐसा कोई भी लॉ नहीं बना सकते जो क्या कर रहा हो, असमानता करता हो लोगों के बीच में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि विधि में उपबंधित किया गया कि एयर इंडिया में यदि कोई एयर होस्टेस जो एयर इंडिया में नियुक्त है चार वर्ष के अंदर गर्भवती हो जाती है, यानी कि प्रेग्नेंट हो जाती है, तो उसकी सेवाएं क्या कर दी जाएंगी, टर्मिनेट कर दी जाएंगी, समाप्त कर दी जाएंगी। इस विधि पर आक्षेप कैसे लगाया जाएगा? विधि के आधार, विधि लिंग के आधार पर अविभेद और प्रत्याभूति का आ, क्या हुआ इसमें अतिक्रामक है। विधि युक्तियुक्त वर्गीकरण करती है क्योंकि नियोजक विशेष प्रकृति का है। विधि वैध है, एयर इंडिया भिन्न निगम होने के कारण राज्य नहीं है। तो यहाँ पर देखिए, ये यहाँ पर राइट ऑप्शन होगा एक, क्योंकि ये विधि लिंग के आधार पर अविभेद कर रही है तो आक्रामक हक ऐसा जो है यहाँ पर नहीं किया जा सकता। बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पर एक केस था इससे संबंधित। नेक्स्ट है, गलत उत्तर पूछा यहाँ पर। देखिए इसमें एक ऑप्शन गलत है तो ध्यान रखिएगा, आपको ध्यान से क्वेश्चन पढ़ने की संविधान के अनुच्छेद चौदह का लाभ भारत में रह रहे विदेशियों को प्राप्त है, एक प्राइवेट कंपनी को प्राप्त है, एक प्राइवेट कंपनी के विरुद्ध प्राप्त है, भारत संघ के विरुद्ध प्राप्त है। तो सीधी सी बात है भाई, प्राइवेट कंपनी के विरुद्ध इस प्रकार का जो अधिकार प्राप्त नहीं होता है। आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है कि अनुच्छेद चौदह में वाक्यांश विधियों के समान संरक्षण, तो वो भी रिपीटेड क्वेश्चन था, ऊपर हम पढ़ के आए हैं, ये अमेरिका के संविधान से लिया गया है। तो I hope ये वीडियो आप सभी को पसंद आया हुआ होगा। तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और यदि आप चाहते हैं किसी प्रकार की वीडियोज़ आपको डेली मिलती रहें और आपने हमारे चैनल को नहीं किया तो सब्सक्राइब, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।